तो कैसे आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studywithyogesh में। ईओ में एक टॉपिक है आपका सांख्यिकी वाला, यानी उसकी काफी समय से बच्चे उसकी रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर ये वाला टॉपिक करा दीजिए, और वो 10 नंबर का है, ठीक है। <clears throat> Question क्या आएँगे सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि उसका पैटर्न क्या है, वो क्वेश्चन पूछेगा क्या। दूसरा, उस चैप्टर को, उसके क्वेश्चन करने के लिए या उस चैप्टर के क्वेश्चन जो वहाँ पेपर में आपके आए उनको सही करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण आपको क्या है वो आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। इस वीडियो में मैं आपको ये नहीं बताऊँगा कि क्वेश्चन कैसे करना है, क्वेश्चन में नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा उसका पैटर्न क्या है, किस तरीके से क्वेश्चन आ सकते हैं। सबसे पहले, क्योंकि ये मजबूरी में मुझे दूसरी दो वीडियोस के अंदर कवर करना है, यानी दो या तीन वीडियोस के अंदर। पहले वीडियो में तो एटलीस्ट आपको ये पता होना चाहिए कि वो जो टॉपिक है उससे क्वेश्चन पूछेगा क्या और आपके पास क्या उसकी बेसिक इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि एटलीस्ट आप उस टॉपिक को छू सकें, ठीक है। ध्यान रखना, जो मैथमेटिक्स का स्टूडेंट है, जिसकी मैथ्स है या जो ठीक ठाक मैथ्स में कमांड रखता है, उसके लिए वो टॉपिक बिल्कुल भी टफ नहीं है, वो 10 में से 10 नंबर ले आएगा। उसमें शायद 5 पार्ट आएँगे, ए बी सी डी ई ऐसे जो भी आएगा, या 1 2 3 4 जो इस तरीके से आएँगे। 4-5 क्वेश्चन देगा और एक क्वेश्चन संभवतः 2 नंबर का होगा, ठीक है। 2 क्वेश्चन तो नहीं देगा वो, एक ही क्वेश्चन देगा क्योंकि टाइम टेकिंग क्वेश्चन होता है वो। तो हो सकता है कि वो जैसे क्वेश्चन दे उसमें 5 पार्ट दे, प्रत्येक क्वेश्चन 2 अंक का हो और 10 नंबर का आपका प्रश्न बने, इस तरीके से क्वेश्चन हो सकते हैं। उस चैप्टर का या उस टॉपिक का क्वेश्चन सीखने के लिए या सही करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बच्चों आपको आना चाहिए प्रतिशत। मैथमेटिक्स के अंदर अगर आपको प्रतिशत नहीं आता है, परसेंटेज नहीं आता है, तो आप मान के चलिए उस पर पेन नहीं चला पाओगे। एक आध क्वेश्चन तो सही कर लोगे, बाकी उसमें ज्यादा क्वेश्चन आप लोग सही नहीं कर पाओगे, ठीक है। इसमें देखना दो तीन तरीके से क्वेश्चन आते हैं बच्चों। क्या एक आता आपका पाई चार्ट, ठीक है, पाई चार्ट में क्वेश्चन आएगा, यानी पाई चार्ट कह सकते हो, या फिर एक सर्कल दिया होगा आपको इस तरीके से, एक सर्कल इस टाइप से दिया होगा, उसमें किसी व्यक्ति के या किसी भी परिवार के खर्चों का अलग-अलग पार्ट दिया होगा। कोई ऐसे चौड़ा दिया होगा, कोई बहुत ऐसे जैसे कोई बहुत ही छोटा दिया है, कोई इतना दिया है, कोई इतना बड़ा दिया है, ठीक है। इसमें वो लिखेगा इस तरीके से, संभवतः क्वेश्चन है, वो कहेगा एक परिवार, ठीक है, एक परिवार जिसकी सालाना आय कितना है, 10 लाख रुपए या 5 लाख रुपए कहेगा इस तरीके से। एक परिवार जिसकी सालाना आय 5 लाख रुपए है, उस परिवार द्वारा विभिन्न मदों में यानी अलग-अलग हेड में जो खर्च किया उसने, ठीक है, जैसे खाने पीने में यानी जो मतलब फूड वगैरह होता है, ठीक है, इसके अलावा जो कपड़े वगैरह होते हैं, कपड़े में उस परिवार की कितने रुपए खर्चा आया या खाने पे कितना आया, ठीक है, इसके अलावा अगर वो किराया में रहता है तो किराए पे कितना आया, ठीक, इसके अलावा जो घूमने पे उस परिवार का कितना खर्चा आया, ठीक है? इसके अलावा शिक्षा पे कितना खर्चा आया, एजुकेशन, एक परिवार का बजट होता है ना, इस तरीके से, इसी तरीके से सब लोग करते हैं। इसके अलावा शिक्षा के अलावा और क्या बेसिक चीजें होती हैं इसमें, ठीक है, जो भी आप लोग देखते हैं, यानी जो आपके अदर खर्चे होते हैं, अन्य कर दो इसको, इसको अन्य कर दो, अदर जो भी हो सकता है, ठीक है, जो भी चीजें जुड़ी, और कोई एक ये भी लिख दो, जैसे इसमें क्या हो सकता है, स्वास्थ्य, हेल्थ है, ठीक है। इस तरीके से एक क्वेश्चन दिया होगा, एक परिवार की सालाना आय पांच लाख रुपए है, जिसके उस पूरे साल में जो खर्च किया उसने उसका इसमें लिखा होगा, जैसे इसमें कुछ रुपए इसमें, कुछ रुपए उसमें, कुछ ऐसे, कुछ ऐसे, ऐसे ऐसे लिखा होगा। आपसे क्या कहेगा, इस ग्राफ को देखे, इस चार्ट को देख के इन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यहां से आपके चार या पांच क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है, यानी one two three four question four बनेगा। अब हो सकता है बहुत इजी क्वेश्चन अगर पूछे, अगर वो बहुत इजी क्वेश्चन पूछे तो डायरेक्ट पूछ देगा, निम्नलिखित में से उस परिवार के द्वारा उस खर्च में सर्वाधिक खर्च किस भाग में किया है, तो आप इजीली बता दोगे, आपको ग्राफ देख के आइडिया आ जाएगा, या यहाँ लिखा भी होगा। आप पांच लाख में से अगर आप यहाँ पे अन्य पे, जैसे इसमें दिख रहा है ना, अन्य पे अगर आपका एक लाख रुपया दे रहा, खाने पे अगर आप नब्बे हजार दे रहे हो, कपड़े पे ऐसे कुछ, ऐसे किराए पे, घूमने पे ऐसे जो भी दे रहे हो, आपको लगा यार अन्य पे सबसे ज्यादा है, तो वो अन्य आपको तो ऑप्शन में दिया होगा अन्य, ठीक है। ये ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं बहुत इजीली बन जाते हैं, डायरेक्टली आप लोग बना देंगे, ठीक है, पाई चार्ट में मतलब। लेकिन परसेंटेज वाला अगर क्वेश्चन आएगा, परसेंटेज वाला, तो वो कैसे करोगे? वो क्या कहेगा, उस परिवार का किराया में, किराए में जो खर्च हो रहा, ठीक है, घूमने में जितना खर्च है उससे कितना परसेंटेज कम है। अब ये देखो सारा खेल क्या है, परसेंटेज का है। यानी आप मान के चलिए बच्चों, अगर आपको ये क्वेश्चन करने हैं एग्जाम में से, ये तो सिर्फ मैं एक पाई चार्ट बता रहा हूं, ये तो नॉर्मल एक पाई चार्ट है, अभी तो आपके आरेख आते हैं, वो लाइन टाइप की होंगी, मतलब इस टाइप का एक डायग्राम बनाया होगा, किस टाइप का, इस टाइप का एक डायग्राम बनाया होगा। देखो इसमें कहा होगा किसी मतलब कोई कंपनी है या दो कंपनी है, उनके वर्ष इतने इतने मतलब अलग अलग वर्षों में जो है उनकी जो उनका ग्रोथ हुआ, ठीक है, उसका इस टाइप से कुछ डायग्राम दिखाया होगा, और यहाँ देखेगा बीस परसेंट ग्रोथ या तीस परसेंट ग्रोथ, फिर यहाँ कुछ इस टाइप से कुछ कुछ भी लिखा होगा। तो फिर वो कंपैरिजन करवाने के लिए पूछेगा कि ये इस बार इसका कितना हुआ, कैसा हुआ, किसका ज्यादा किसका कम, इस तरीके के क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं वो मैं आपको कल कराऊंगा ही कराऊंगा नेक्स्ट वीडियो पे, ठीक है। सबसे पहले मैंने आपसे क्या कह दिया बच्चों, आपको क्या होना चाहिए परसेंट। अब नॉर्मल क्वेश्चन अगर पूछ दिया तब तो इजीली बना दिया आपने। अब क्वेश्चन ऐसे आ गया, उस परिवार द्वारा कपड़े पे किया गया खर्च किराए पे किए गए खर्च से कितना प्रतिशत अधिक है। फिर क्या करोगे, जिस बच, जिसकी क्वेश्चन परसेंटेज है जो मतलब मैथ्स वाला, वो क्या करेगा, वो चेक करेगा पाँच सौ लाख, पाँच, पाँच लाख रुपए सालाना इनकम है, किराए पे खर्चा अगर वो दे रहा है, अगर सपोज वो किराए पे पाँच परसेंट खर्च दे रहा है, ठीक है, और यहाँ पे उसने दे दिया कपड़े पे खर्च दे दिया बीस परसेंट, वो क्या करेगा जो मैथ्स वाला स्टूडेंट होगा, अब उसको तो वैल्यू चाहिए, वो कहेगा यार पांच लाख का मैं पांच परसेंट निकाल लेता हूँ, तो पांच लाख का पांच परसेंट लगभग कितना आएगा बच्चों, पच्चीस हजार के आसपास जो भी आएगा, ठीक है। इसी तरीके से पांच लाख का बीस परसेंट निकाल लेगा, सपोज पांच परसेंट आप पांच परसेंट की कोई भी वैल्यू आई, सपोज पच्चीस हजार आ गई, ठीक है, कैलकुलेशन करते रहना, और ये जो बीस परसेंट है इसकी वैल्यू सपोज कितनी आ गई, मतलब आप लोग मान के एक लाख रुपए, एक लाख रुपए, ठीक है।
एक लाख रुपए। अब क्वेश्चन में अब क्या पूछा गया कि जो किराए पे खर्च है उस परिवार का, कपड़े पे खर्च, उन दोनों में मतलब कितना परसेंट का गैप है, यानी किराए से, किराए पे जो खर्च हो रहा है उससे कितना प्रतिशत अधिक खर्च वो कपड़ों पे कर रहा है। कई बच्चे बिना आँख मतलब वो सोचे दिमाग लगाए, वो क्या करेंगे, पांच परसेंट किराए पे हो रहा है, कपड़े पे बीस परसेंट हो रहा तो पंद्रह परसेंट ज्यादा हो रहा, पंद्रह परसेंट टीका मार के आते हैं, ठीक है। खुश होके दांत दिखा के बत्तीस ही दिखाए गए, अरे सर हमारे तो सारे क्वेश्चन सही है सर, thank you, बहुत आपने इसको हमसे समझाया था। फिर मैं कहूंगा अरे कम से कम घर पे जो आने से पहले घर पे आके कहता मिला के कि सर अच्छा हो गया, सही हो गया, पहले ही हल्ला कर दिया कि नहीं सर मेरा सही है। इसको ऐसे नहीं करते हैं, इसको चेक करना पड़ेगा कि पांच परसेंट की वैल्यू कितनी आई है, ठीक है, और आपका बीस परसेंट की वैल्यू कितनी आई, ये आई है। फिर आप चेक करोगे इससे ये कितना परसेंट अधिक है। अब बताओ पच्चीस हजार से एक लाख जो गैप है, यानी जो पिछहत्तर हजार का गैप है, वो परसेंटेज में कितना अधिक होगा, तो इसके लिए कौन सा कौन सीखेगा। इसीलिए मैं कह रहा हूं बिना प्रतिशत वाले चैप्टर को सीखे आप इस क्वेश्चन पे पेन नहीं चला पाओगे। एक दो क्वेश्चन तो आप कर लोगे, सपोज अगर उसमें दस नंबर का क्वेश्चन है, ऐसा मत समझना कि दस नंबर का क्वेश्चन है एक ही दस नंबर, वो क्वेश्चन देगा, ग्राफ देगा, उसको स्टडी करने को बोलेगा, उसमें पांच पार्ट देगा, एक पार्ट दो नंबर का होगा, इस तरीके से वो दस नंबर बनाएगा, ठीक है। एक दो क्वेश्चन तो बहुत ईजी होते हैं, कुछ जो क्वेश्चन होते हैं बच्चों कैलकुलेशन बेस्ड होते हैं, ठीक है। इसलिए मैं कह रहा हूं जो मैथ्स वाले हैं, जिसकी मैथमेटिक्स वगैरह है, उसको तो इस क्वेश्चन को देखने की जरूरत नहीं है, पहले बता रहा हूं। जिसका प्रतिशत वाला सेक्शन बिल्कुल जीरो है, जिसको मतलब लग रहा है कि नहीं मेरे को मैथ्स है नहीं, अनावश्यक टाइम वेस्ट करके भी कोई फायदा नहीं, ठीक है। हाँ, जिसको ये लगता है कि मैं कर सकता हूं मैथमेटिक्स वगैरह मेरी थोड़ा ठीक है, या कोई समझा देगा किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, तो मैं उस वाले पोर्शन को मैं कर लूंगा। तो ध्यान रखना बच्चों, अब आप मुझसे उम्मीद करोगे कि ये एक एक क्वेश्चन ये करा दे इस टाइप का, संभव नहीं, क्योंकि कैलकुलेशन ओवरऑल आपको करनी है। मुझे ये नहीं पता कि वहां कैसे कैलकुलेशन इस क्वेश्चन से पूछेगा, लेकिन वो किस तरीके का क्वेश्चन पूछेगा ये मैं आपको गाइड कर सकता हूं, ये मैं आपको पढ़ा सकता हूं, बता सकता हूं। हर एक टाइप से, जैसे पाई चार्ट आ गया, पाई चार्ट के अलावा एक नॉर्मल आरेख वाला आता है, जैसे उसमें इस तरीके से क्वेश्चन दे देगा, ठीक है। वो क्या दे देगा, इस तरीके से क्वेश्चन दे देगा, यहाँ सपोज वर्ष दे देगा, यहाँ पे उसने दो हजार लिखा, सन दो हजार, फिर दो हजार एक, दो हजार दो, दो हजार तीन, ठीक है, यहां उसने दो हजार चार लिख दिया इस तरीके से। यहां वो क्या लिखेगा, परसेंटेज लिख देगा, ठीक है, यहां बीस परसेंट, यहां चालीस परसेंट, यहां साठ परसेंट, यहां अस्सी परसेंट, ठीक है, ये क्या है, प्रतिशत है। अब यहां क्या देखिएगा, कोई कंपनी है कहेगा, ठीक है, वो कोई कंपनी कहेगा, वो कहेगा अलग अलग साल में उसका जो है इस टाइप से ग्राफ दे देगा, ऐसे ग्राफ, ठीक। अब अलग अलग ईयर में कहेगा, अब सन दो हज़ार में देखो, दो हज़ार में उसका प्रोडक्शन जितना था पिछले वर्ष से बीस परसेंट इतना बड़ा लगभग, यहाँ पे लिख दो दो हज़ार, ठीक है, ये है दो हज़ार, ये वाला हो गया कौन सा, दो हज़ार के अलावा इसको थोड़ा सा ऐसा करते हैं ग्राफ को, ऐसा कर देते हैं, ठीक है, ताकि ये इससे मैच कर जाए, इससे, ठीक है, ये इधर नहीं आएगा, ये। फिर अगला जैसे हो गया, यहाँ है ना तो ऐसा कर देते हैं इसको, इस तरीके से डाउनफॉल हो गया, फिर ये ऐसे हो गया, फिर ये ऐसे चला गया, ये देखो, ये हो गया ये ये हो गया ये, और ये इतना हो गया, ठीक है, यहाँ पे। इस तरीके से ग्राफ दे देगा बच्चों, ठीक। अब ग्राफ दे देगा तो आपको ध्यान रखना है, वो क्वेश्चन क्या पूछेगा, कोई कंपनी ए है कहेगा, ए, उस कंपनी का अलग अलग वर्षों में उत्पादन, यानी अलग अलग ईयर पे उसका उत्पादन इस डायग्राम में या इस चार्ट में दिखाया गया है, और इस चार्ट की स्टडी करते हुए निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। सबसे महत्वपूर्ण क्या होगा, प्रतिशत होगा, ठीक है। अब मैं ये कहूं, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ दिया कि कंपनी द्वारा वर्ष 2000 से 2004 तक सर्वाधिक उत्पादन में प्रतिशत वृद्धि किस वर्ष हुई, मतलब पहले वाले की कंपेयर में, जैसे आप 2000 में चेक करोगे तो 2001, यानी किस वर्ष में पूर्व वर्ष की कंपेयर में उस वर्ष अधिक परसेंट में बढ़ोतरी हुई उसके उत्पादन में। अब आपको पता है डायग्राम आप चेक करोगे, देखो इसका यहाँ पे आ रहा है ना, ये लगभग बीच में जैसा आ रहा है, ये इसका मिड हो गया ना, 20 और 30 का 30% हो गया। ये भी लगभग कितना है बच्चों, 30 से थोड़ा सा कम है, देखो ये थोड़ा यहाँ पे जैसा आएगा, ये फिर बढ़ गया, ये कितना हो गया लगभग यहाँ पे आ गया, ठीक है, यहाँ पे जैसा मान के चलो। देखो अब सर्वाधिक वृद्धि किस उसमें हुई, आपको ऐसे क्वेश्चन पूछ दिया नॉर्मल, ठीक है। आप, आप कैसे चेक करोगे, जब आप वर्ष 2000 में थे उत्पादन 20% बढ़ा था पहले वाले के कंपेयर में, ठीक है। उसके बाद 2001 में आए तो उत्पादन यहाँ हो गया, यहाँ पे उत्पादन 2001 का, तो ये 20 और 40 के बीच लगभग 30, 30 के आस मिड से थोड़ा थोड़ा नीचे, वो तो प्रॉपर डायग्राम देगा ना, मैं तो रफ एंड टफ डायग्राम बता रहा हूँ। ये कहीं अट्ठाईस उनतीस परसेंट और ये है लगभग मिड, यहाँ पे 30% हो गया, ठीक है, 2002 में। अब 2001 से 2002 जाओगे तो ये लगभग 25% है, ये 30% है, तो यहाँ 5% की बढ़ोतरी हुई। उसके बाद 2002 से 2003 में जाओगे तो ये, उसके बाद 2003 से 2004 जाओगे तो ये, ये यहाँ पहुँच गया 40 और साढ़े पचास परसेंट, यानी सर्वाधिक वृद्धि हुई है 2003 से 2004 में। और वैल्यू देके पूछेगा, कहेगा कंपनी का यदि वर्ष 2002 में, कंपनी का यदि वर्ष 2002 में 1000 मीट्रिक टन उत्पादन था, तो वर्ष 2003 में यदि कंपनी के उत्पादन में 35% की वृद्धि हुई तो कंपनी का 2004 3 4 में क्या उत्पादन रहा, तो आपको पता है 35% वृद्धि हुई तो इसका 35% निकालोगे और उसको टोटल लिख दोगे। तो बिना प्रतिशत के बच्चों ध्यान से सुनना, क्योंकि मैं इस टॉपिक के जो क्वेश्चन कराऊँगा वो लिमिटेड कराऊँगा, ये मैं भी जानता हूँ ये टाइम पास हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ ये बताना कि मतलब ये क्वेश्चन के कैलकुलेशन ऐसे करनी है वैसे करनी है, ये आपके लिए बिल्कुल फायदे का सौदा नहीं, ये आपको नुकसान पहुँचा सकता है। अगर आपका प्रतिशत है, परसेंटेज के क्वेश्चन आप अगर कर सकते हैं तो बहुत आसानी से आप इसमें 10 नंबर ले आओगे, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ किस चीज की बात है, कैलकुलेशन की बात है। और कैलकुलेशन कैसा होगा, कैसा होगा मैं आपको यही यहीं पे बता देता हूं।
ये इस टाइप का, जैसे कोई वैल्यू आपकी 1200 आई, कोई वैल्यू 1800 आई। अब आपको कहेगा कि 1200 से 1800 में कितने परसेंट की वृद्धि हुई, या कोई वैल्यू 1800 आई, अब अगली बार आ गई 700, तो कहेगा कितने परसेंट की कमी हुई। तो ये वैल्यू कौन निकालेगा? अब आपको पता है कि पहले 1800 था, अब 700 था, तो 1800 से 700 होने में जो कितने का गैप आ रखा है, सत्रह दस सत्रह ग्यारह सौ का, तो वो परसेंटेज में कितना था, यानी वो परसेंटेज में कितनी उसकी वैल्यू थी। जब तक आपको वो परसेंटेज निकालना नहीं आएगा तो आप इन क्वेश्चंस को टच भी नहीं कर पाओगे, छू भी नहीं पाओगे, ठीक है। इसलिए साफ-साफ एक चीज आपको मैं सलाह दूंगा, एक सही गाइडेंस दूंगा, आपकी मैथ्स रीजनिंग अगर है तो आप इस क्वेश्चन को मत कीजिए, ऑन the spot आप एग्जामिनेशन हॉल पे करके आना, क्योंकि मैंने आपको आइडिया बता दिया कि किस टाइप का यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। यानी एग्जामिनर जो बेसिकली ऐसे जो सांख्यिकी आरेख हैं या रेखा चित्र वाले हैं, वहां से क्वेश्चन इसी तरीके के पूछे जा सकते हैं, ठीक। एक और तीसरा भी क्वेश्चन आता है, वो मैं जो क्वेश्चन कराऊंगा मैं आपको दो चार क्वेश्चन, क्योंकि सारे क्वेश्चन मैं करा नहीं पाऊंगा, संभव भी नहीं है, ठीक है। दो चार क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा किस किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, वो क्वेश्चन करा दूंगा तो आप एक पैटर्न सीख लोगे, मतलब आपको एटलीस्ट आइडिया आ जाएगा कि यार हाँ इस तरीके से सर ने बताया था, ऐसे ऐसे इसको करना है। और इसकी एक ही चाबी है बच्चों, कुछ अनोखी चीज नहीं है, और वो चाबी उसकी कौन सी है, ये है आपकी प्रतिशत, यानी परसेंटेज जिस छात्र को आ गया, जिस छात्र ने परसेंटेज पे काम कर लिया, उसके लिए चुटकियों का खेल है। और चुटकियों का खेल 10 नंबर के लिए हो सकता है, क्योंकि ईओ के एग्जाम के लिए मात्र 25 दिन बचे हैं, ध्यान से समझना। और सिलेबस इतना लेंदी है, इतना लंबा सिलेबस दिया था, इसमें कुछ ही टॉपिक संभव तो मैं आपको कर रहा हूं, जैसे एक ये वाला बता दूंगा कैसे इसको करना है। एक आपका विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी कह रहे थे बच्चे के साथ 10 नंबर की, जिसमें रक्षा प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, इसके अलावा जो भी है, ठीक है। और उनसे क्वेश्चन कुछ ज़्यादा नहीं आने वाला है। करंट अफेयर्स में चेक कर लेना अंतरिक्ष में वर्तमान समय में कौन कौन से जो इसरो ने लॉन्च किए हैं, इसके अलावा भारत का अंतरिक्ष कार्यक्रम क्या है, इस चीज़ को आप लोग देखोगे तो आपका काम बन जाएगा, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं आएगी, ठीक है। तो सबसे महत्वपूर्ण आपके लिए क्या है बच्चों, इस क्वेश्चन को अगर 10 नंबर अगर आपने पाने हैं, क्योंकि ये प्योर है, मतलब ये है कि जैसा इनपुट दोगे वैसा आउटपुट निकलेगा। जैसे कई क्वेश्चन में तो होता है ना, हम लोग पढ़ते बहुत कुछ हैं, फिर पता नहीं रहता कि एग्जामिनेशन हॉल पे हम जाके किस चीज़ को पाएंगे, किस चीज़ को नहीं पाएंगे। अर्थात हमने जो घर पे तैयारी की उनमें से कितना पोर्शन हमें एग्जामिनेशन हॉल पे देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये हमें नहीं पता चल पाता। लेकिन इन क्वेश्चंस पे ये हमें पता रहता है कि इस टाइप से पैटर्न से क्वेश्चन आता है, और प्रॉपर पैटर्न को अगर आप एक बार सीख गए तो आपके लिए कुछ भी नहीं है, बहुत आसान होगा। फिर भी मैं कहूंगा जब जिस जो बच्चा इसको स्किप करके जाना चाह रहा है या जिसको लगता है कि नहीं मैं नहीं कर पाऊंगा, जब वो पेपर देने बैठेगा सीधे क्वेश्चन देखते ही भाग मत जाना। हो सकता है कि आपकी कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन ना हो, डायग्राम देख के सीधे आप लोग इस क्वेश्चन को कर लें, ठीक है। तो कैसे इस क्वेश्चन को करना है, दो तीन तीन चार क्वेश्चन मैं इसके अगली वीडियो में बता दूंगा, और उन क्वेश्चन के बेस पे आप क्या करना है, एग्जामिनेशन हॉल पे अपना काम करना है, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले सेशन पर, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.